हेलो स्टूडेंट्स, आज हम permutation ग्रुप की कुछ परिभाषाओं के बारे में तथा उससे संबंधित कुछ examples के बारे में पढ़ेंगे। सबसे पहले हमारे पास में है इक्वलिटी ऑफ टू परमुटेशन, यानी कि दो क्रमचयों की तुलना। माना कि एफ और जी दो हमारे पास में समान घात के क्रमचय हैं जो कि एन अवयवों के परिमित समुच्चय एस पर परिभाषित हैं। इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब ये होता है कि यदि हमारे पास में एस इक्वल टू एक समुच्चय है one two x one one two three two N ले लेते हैं चाहे कुछ भी, ये हमने लिया, तो ये दोनों क्रमचय इसके अगर हमने इसके दो क्रमचय ले लिए हमने एफ और जी, एफ और जी, मैंने आपको पहले भी बताया था कि यदि एस जो हमारा समुच्चय है अगर एन उसमें अवयव हैं तो एन परमुटेशन के उसको एन फैक्टोरियल उसके परमुटेशन बनेंगे। तो मान लेते हैं कि कोई हमने इसमें से दो ले लिए एफ और जी, तो ये दोनों क्रमचय जब तुल्य होंगे जबकि इनके प्रतिचित्रण भी समान हैं। जैसे कि एफ इक्वल टू जी कब होंगे, जब F x equal to g x, यानी कि जो मैपिंग एफ एक्स का है वही मैपिंग जी एक्स का होना चाहिए। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल में बताती हूँ, यहाँ पर मान लेते हैं हमारे पास में f is equal to one two three और थ्री टू वन, ये हमारे पास में एक फंक्शन है। तो जो हमारा जी फंक्शन है वो एफ बराबर जी कब होगा, जबकि हम यहाँ पर एफ जी भी हमारा one two three three two one हो, या ये सपोज़ हमने ऊपर का चेंज कर दिया टू थ्री वन, तो टू का मैपिंग टू ही होना चाहिए, थ्री का मैपिंग यहाँ पर वन है तो वन होना चाहिए, और वन का थ्री है तो थ्री होना चाहिए, तब तो ये दोनों समा समान है। यानी कि एफ ऑफ टू का मैपिंग टू है तो जी का भी मैपिंग वो टू का ही होना चाहिए। इसी तरह से यदि एफ ऑफ थ्री का मैपिंग वन है तो जी का भी मैपिंग थ्री का ही वन होना चाहिए, और f of one equal to हमारे पास में थ्री है तो जी ऑफ वन भी हमारे पास में थ्री होना चाहिए। जब इस तरह की मैपिंग हो हमारे पास में तो हम ये कहेंगे कि ये हमारा तुल्य समुच्चय है। अब दूसरा है हमारे पास में आइडेंटिटी परमुटेशन। यदि हमारे पास में जो फाइनाइट सेट है x one x two x n, इसका कोई भी क्रमचय अगर हम लें और वो इस तरह से क्रमचय हो हमारे पास में कि वो जो क्रमचय है हमारे पास में वो स्वयं पर प्रतिचित्रण हो, स्वयं पर प्रतिचित्रण हो तो उसको हम तत्समक क्रमचय कहते हैं। जैसे कि एफ एक्स बराबर एक्स। अब इसका अगर हम एग्जाम्पल लें तो इसके जो एग्जाम्पल है वो एग्जाम्पल हमारा होता है A equal S equal to A B C, तो इसमें क्या आ जाएगा, जो हमारा सॉरी जो हमारा क्रमचय है एफ, वो सपोज यहाँ पर ए बी सी अवयव का है, तो इसकी mapping same A B C होनी चाहिए। तो इसे हम कहते हैं तत्समक क्रमचय। हर एलिमेंट की मैपिंग मैपिंग सेम होनी चाहिए। देखिए एफ एक्स की मैपिंग एक्स होनी चाहिए, तो ए की मैपिंग ए, बी की मैपिंग बी, इसी तरह से सारे अवयव की मैपिंग सेम होगी तो उसे हम तत्समक क्रमचय कहते हैं। फिर हमारे पास में आता है इन्वर्स परमुटेशन। तो इन्वर्स परमुटेशन हम किसको कहते हैं, ये यदि किन्हीं दो क्रमचयों का ऐसा गुणनफल जो तत्समक क्रमचय हो तो ऐसे क्रमचय को हम एक दूसरे के प्रतिलोम क्रमचय कहते हैं। जैसे मैंने आपको जब ग्रुप पढ़ाया था तो उसमें बताया था कि जो आइडेंटिटी होती है, अगर हम किसी अवयव में बाइनरी ऑपरेशन लगाएं और आइडेंटिटी आ जाए तो वो एक दूसरे के प्रतिलोम होते हैं। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल से इसको समझेंगे। एग्जाम्पल इस मान लेते हैं हमारे पास में, सपोज़ हमारे पास में एक एस एक सेट है, वन टू थ्री और फोर इसमें अवयव हैं। तो ये जो सेट है, सपोज़ ये इसका एक F is element of this is equal to है वन टू थ्री फोर और इसका मैपिंग है टू थ्री वन फोर। तो जब हम इसका इन्वर्स करेंगे, यहाँ पर एफ इन्वर्स क्या हो जाएगा, उसको उल्टा कर देंगे, टू थ्री वन फोर को तो हम ऊपर लिख देंगे और वन टू थ्री फोर को हम नीचे लिख देंगे। ये इसको हम ऊपर लिख देंगे यहाँ पर और इसको हम नीचे लिख देंगे। तो ये इसका इन्वर्स हो गया। अब इसके हम मैपिंग सेम कर लेंगे। तो इस मैपिंग को जब हम करेंगे, सिस्टम से करेंगे वन टू थ्री फोर, तो वन की मैपिंग यहाँ पर है थ्री, तो हम यहाँ लिखेंगे थ्री। टू पी टू की मैपिंग हमारे पास में है वन, तो हम यहाँ लिखेंगे वन। थ्री की टू, तो यहाँ टू और फोर की फोर। तो ये जो हमारा है, ये हमारा होता है एफ ऑफ इनवर्स। अब इस एफ ऑफ इनवर्स को जब हम एफ एफ से गुणा करेंगे, यदि हम एफ एफ इनवर्स करें तो वो हमारे पास में क्या आ जाएगा, आइडेंटिटी। आइडेंटिटी का मतलब क्या आ जाएगा, वन टू थ्री फोर ऊपर आ जाएगा और वन टू थ्री फोर नीचे आ जाएगा। अगर इस तरह का आ जाता है तो हम ये कहते हैं कि एफ का इनवर्स ये एफ इनवर्स होता है। इसी तरह से साइकिल साइक्लिक परमुटेशन किसे कहते हैं? जो साइक्लिक परमुटेशन है, चक्रीय क्रमचय, माना कि एस हमारे पास में एक समुच्चय है X one X two X three X N. यदि एक परिमित समुच्चय जिसमें एफ उसका एक क्रमचय है, वो क्रमचय ऐसा है कि function of X I is equal to तो एक्स आई प्लस वन है, जहाँ पर I is equal to one से लेकर के के माइनस वन तक है और k is less than equal to n है। साथ में F X K is equal to F X one है, सॉरी एक्स वन है, and F X J equal to X J है, जहाँ पर कि जे वन से लेकर के तक नहीं होना चाहिए।
तब हम कहते हैं कि एफ जो है वो के लंबाई का एक चक्रीय क्रमचय है। इसे हम निम्न प्रकार से लिख सकते हैं, F is equal to X one X two X three X K. अब यहाँ पर आप इसमें देखेंगे कि जो चक्रीय है एक्स के बाद एक्स टू इसकी मैपिंग होगी, टू के बाद थ्री, ऐसे एक्स के माइनस वन की मैपिंग एक्स के और इसकी मैपिंग एक्स वन। इस तरह का जो होता है उसको हम कहते हैं चक्रीय क्रमचय। जैसे कि एक उदाहरण हम यहाँ पर लेते हैं, F is equal to one two three seven, जो कि एस सेवन का एक, एस सेवन हमारे पास एक समुच्चय है सात अवयवों का, उसमें से एक क्रमचय हमने लिया वन टू फाइव सेवन। अब इस को हम चार लंबाई का क्रमचय कहते हैं क्योंकि यहाँ पर चार हमारे पास में अवयव है। अब इस चक्रीय क्रमचय को हम कैसे लिखेंगे, F equal to one two three four five six seven one, one का मैपिंग है यहाँ पर, सॉरी टू, तो यहाँ से ये मैपिंग दे, देख देख करके हम चलेंगे। ये वन है, वन का टू, टू का फाइव, फाइव का सेवन और सेवन का वन। तो वन का टू लिख देंगे हम मैपिंग, टू का हम फाइव लिखेंगे मैपिंग, फाइव का हम सेवन लिखेंगे और सेवन का हम वन लिखेंगे। बाकी सारी की सारी जितने भी अवयव हैं वो यहाँ पर X J equal to X J होता है, जहाँ पर कि J is not equal to one to K. तो ये हमारे पास में X J equal to J होता है, थ्री का थ्री, फोर का फोर और सिक्स का सिक्स। तो इस तरह का जो हमारे पास में परमुटेशन है, इस परमुटेशन को हम साइक्लिक परमुटेशन कहते हैं। और अगर इस तरह का जो परमुटेशन आता है इसको हम साइक्लिक के रूप में हम जो लिखते हैं वो क्या लिखते हैं, वन वन, यहाँ वन का मैपिंग कितना है टू, फिर टू का मैपिंग कितना है फाइव, फाइव का मैपिंग कितना है सेवन और सेवन का मैपिंग हमारे पास में है वन। तो ये सेवन का मैपिंग फिर से वन हो गया। तो ये हमारा साइक्लिक परमुटेशन है चार लंबाई का, ये हमारा साइक्लिक परमुटेशन है ऑफ लेंथ फोर। तो ये चार लंबाई का हमारा साइक्लिक परमुटेशन है। अब ऐसे ही हम inverse cyclic permutation, inverse of a cyclic permutation, या हम ये कहते हैं कि किसी चक्रीय क्रमचय के अवयवों को उल्टे क्रम में लिखने पर जो चक्रीय क्रमचय प्राप्त होता है उसे हम प्रतिलोम चक्रीय क्रमचय कहते हैं और इसे हम एफ इनवर्स से लिखते हैं। जैसे कि मैंने आपको अभी पहले भी बताया था इनवर्स इनवर्स परमुटेशन के बारे में कि हम जो ऊपर की एक्स इमेज होती है उसकी एफ एक्स उसको उल्टा लिख देते हैं तो वो एफ इनवर्स बन जाता है। इसी तरह से यहाँ पर चक्रीय क्रमचय में भी हम इसको ऐसे ही करेंगे। इसमें हम क्या करेंगे, सपोज़ हमारे पास में examples है, सपोज़ एफ हमारे पास में है वन टू फाइव और सेवन, तो जो इसका इन्वर्स होगा एफ इनवर्स वो क्या हो जाएगा, उल्टा लिखेंगे, सेवन पहले, फिर फाइव, फिर टू, फिर वन। और इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं क्योंकि सेवन का मैपिंग वन है, वन का मैपिंग सेवन है, सॉरी सेवन का मैपिंग फाइव, फाइव का टू, टू का वन और वन का सेवन। तो हम अगर इसको वन से स्टार्ट करना चाहें तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं वन सेवन फाइव टू, तो ये भी इसका इन्वर्स ही होगा। और आप इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं जैसे कि ये एस सेवन का है, S F is belonging to S seven, ठीक है। तो हम इसको जैसे कि अभी हमने ऊपर लिखा था, इसको हम एफ इक्वल टू लिख सकते हैं one two three four five six seven और फिर यहाँ पर two five seven one three four six. ये हमारा साइक्लिक परमुटेशन हो गया। अब इस साइक्लिक परमुटेशन के इनवर्स परमुटेशन को हम कैसे लिखेंगे, F inverse equal to two five three four seven six one one two three four five six seven, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था उल्टा। और इसको वापस से जब हम अरेंज करेंगे one two three four five six seven, तो वन की परमुटेशन कितनी है सेवन, सेवन की परमुटेशन है सॉरी टू की परमु टू की मैपिंग है वन, इसके बाद में थ्री की मैपिंग है थ्री, फोर की मैपिंग फोर, फाइव की मैपिंग टू एंड सिक्स की मैपिंग सिक्स और सेवन की मैपिंग है हमारे पास में फाइव। तो यहाँ पर भी आप ये देखिए कि जब इस मैपिंग को आप लिखेंगे इस रूप में, साइक्लिक रूप में, तो यहाँ वन की मैपिंग है सेवन, तो वन, वन के बाद में सेवन, सॉरी कॉमा नहीं आएगा, वन वन, ये वन, वन के बाद में सेवन, फिर सेवन के बाद में फाइव, फिर फाइव के बाद में टू, फिर टू के बाद में वन, टू के बाद में ये वन है ही पहले तो ये बंद हो गया। तो इस तरह से हम इनवर्स ऑफ साइकिल भी निकाल लेते हैं। अब हम ऑर्डर ऑफ साइकिल की परमुटेशन डेफिनेशन देखते हैं। यदि एक हमारे पास में यदि एक एन लंबाई का चक्र है तो एफ की power n is equal to I, जहाँ पर कि एन हमारा लीस्ट पॉजिटिव इंटीजर यानी कि न्यूनतम धनात्मक पूर्णांक है, तो हम इस एन को साइक्लिक या एफ की कोटि या ऑर्डर ऑफ फंक्शन एफ कहते हैं। यहाँ पर हम इसको एक examples के द्वारा आपको समझाएंगे कि जब हमारे पास में कोई भी एक परम्यूटेशन दिया है, उस परम्यूटेशन का हम आपस आपस में गुणा करते जाएंगे और जब तक करते जाएंगे जब तक कि वो आइडेंटिटी में नहीं आ जाता। जब वो आइडेंटिटी में आ जाएगा तो जितनी पावर के साथ वो आइडेंटिटी में आएगा उतनी ही पावर उसका ऑर्डर होगी। अब हम इस examples को सॉल्व करते हैं।
सपोज़ हमने यहाँ पर इस एग्जाम्पल को करते हैं, तो इसके लिए F equal to one two three four five six seven. Students, मैंने सारे एग्जाम्पल एक ही से समझा रही हूँ जिससे कि आपको सारी परिभाषाएं एक साथ समझ में आ जाएं। अब यहाँ पर वन टू फाइव सेवन, तो वन की मैपिंग टू, टू की मैपिंग फाइव, फाइव की मैपिंग सेवन और सेवन की मैपिंग वन, बाकी सेम मैपिंग है थ्री फोर सिक्स, ये हो गई। अब हमें एफ स्क्वायर निकालना है, इसका मतलब एफ इंटू एफ निकालना है। तो जो प्रोडक्ट ऑफ टू परमुटेशन मैंने आपको पिछले video में सिखाया था उसको जा कर के देख सकते हैं। यहाँ पर एक बार और दिखा रही हूँ, four five six seven two five three four seven six one. दोबारा से लिखेंगे इसको, one two three four five six seven two five three four seven six one. अब मैंने आपको पिछले video में बताया था कि जब हमें इनको मल्टीप्लाई करना होता है तो हम ये जो नीचे वाली टर्म है इसको यहाँ ऊपर लिखेंगे, यहाँ पर two five three four seven six one, और ये चीज़ हम ऐसे के ऐसे सेम लिखेंगे यहाँ पर one two three four five six seven two five three four seven six one. ये वाली जो टर्म है ये वाली, इसको हम ऐसे के ऐसे सेम लिखेंगे यहाँ पर। अब हम इसको आगे करते हैं। इसको यहाँ पर जो हमने ये नीचे वाली जो टर्म लिखी है ये वाली, इस टर्म को हमने यहाँ ऊपर लिखा। अब इस ऊपर से मैपिंग यहाँ से लेंगे हम, इसमें से ये टू की मैपिंग है फाइव, तो यहाँ लिखेंगे फाइव, फाइव की मैपिंग है सेवन, तो यहाँ लिखेंगे सेवन, फिर थ्री की मैपिंग है थ्री, यहाँ लिखेंगे थ्री, फोर की मैपिंग है फोर, तो यहाँ लिखेंगे फोर, सेवन की मैपिंग है वन, तो यहाँ लिखेंगे वन, सिक्स की मैपिंग है सिक्स, तो यहाँ लिखेंगे सिक्स, और वन की मैपिंग है टू, तो यहाँ लिखेंगे टू। अब हम क्या करेंगे, इसमें इसमें से हम ये देखते हैं कि इस वाले टर्म की, इसकी तो ऊपर की और इसकी नीचे की, ये हम लिख लेते हैं। तो ये हमारा आंसर आ जाता है one two three four five six seven five seven three four one six two. तो ये हमारा आया F square which is equal to कितना है, एफ ऑफ स्क्वायर। अभी ये आइडेंटिटी नहीं आया है तो हम फिर से एफ क्यूब निकालेंगे, फिर हम एफ फोर निकालेंगे। तो जब हम एफ फोर निकालेंगे, इसको इसको आप अपने आप निकालेंगे, You do it on, या आप स्वयं करेंगे इसको, मैं लिखती नहीं हूँ, आप स्वयं करेंगे इसको। यहाँ पर आप स्वयं कर लीजिए इसको। अब इसके बाद में एफ फोर जब हम निकालेंगे, इसके बाद नेक्स्ट एफ, एफ थ्री का मतलब क्या हो जाता है, एफ स्क्वायर इंटू एफ। तो ये एफ स्क्वायर रख देंगे यहाँ पर, यहाँ पर, और फिर एफ रख देंगे यहाँ पर एफ, और इन दोनों को गुणा कर लेंगे। इसी तरह से जब एफ आएगा तो एफ क्यूब इंटू एफ कर देंगे, और उसको भी जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हमारे पास में आ जाएगा one two three four five six seven, one two three four five six seven. तो इस तरह से हमने क्या देखा कि F of four equal to है हमारे पास में आइडेंटिटी। तो जब ये एफ ऑफ फोर आइडेंटिटी है, इसका मतलब क्या हुआ कि ऑर्डर ऑफ परमुटेशन या cyclic permutation, permutation is four. तो इस तरह से हमें ऑर्डर निकालनी है कि जितनी बार वो परमुटेशन को हम गुणा करते चले जाएंगे और उसके बाद जो भी उसका ऑर्डर के बाद में आइडेंटिटी आता है तो वो उसका ऑर्डर होता है। अब नेक्स्ट है पक्षांतरण। कोई भी चक्रीय क्रमचय जिसकी लंबाई दो है तो वह पक्षांतरण कहलाता है। जैसे कि मान लेते हैं हमारे पास में एग्जाम्पल वन और थ्री है, ठीक है, ये एलिमेंट है एस थ्री का। एस थ्री क्या है, एस थ्री इक्वल टू है वन टू और थ्री। तो यहाँ पर ये परमुटेशन कितना हुआ, वन थ्री, इसके साइकिल हुई, कैसे हुई, वन टू थ्री, वन का थ्री, थ्री का वन और इसका टू का टू। तो इसकी जो साइकिल है, ये इसकी जो लेंथ है ये दो है। इसका मतलब जिसकी भी लेंथ दो हो पूरे परमुटेशन में, जहाँ पर भी जिसकी लेंथ टू हो तो वो हम कहते हैं कि वो ट्रांसपोजिशन यानी कि पक्षांतरण लंबाई दो का है। दो उसकी लंबाई होती है तब उसको हम ट्रांसपोजिशन कहते हैं। अब आता है डिसजॉइंट साइकिल। डिसजॉइंट साइकिल किसे कहते हैं? किसी भी समुच्चय एस एन के कोई दो क्रमचय हम ले लें एफ और जी, वो दोनों क्रमचय किस तरह के होने चाहिए कि जो एफ एक्स है वो अगर एक्स नहीं है तो जी एक्स बराबर एक्स होना चाहिए, यदि एफ एक्स बराबर एक्स है तो जी एक्स बराबर एक्स नहीं होना चाहिए। इसको हम एग्जाम्पल से ऐसे समझते हैं, तो हम इसको एफ और जी को असंयुक्त चक्र कहते हैं। इसको एग्जाम्पल से ऐसे समझेंगे, suppose F is equal to है वन टू फाइव, ये साइक्लिक परमुटेशन हो गया हमारे पास में, और जी हमारे पास में है थ्री कॉमा फोर। तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि जो फंक्शन ऑफ इसको जब हम बनाते हैं तो ये हो गया one two three four five, suppose ये फाइव का है तो यहाँ पर वन का टू, टू का फाइव, फाइव का वन, थ्री और फोर। इसी तरह से ये वाला permutation one two three four five, one का वन, टू का टू, थ्री का फोर, फोर का थ्री और फाइव का फाइव। तो हम यहाँ पर कहेंगे कि F of X, sorry, एफ जो साइकिल है वो is not equal to G, तो हम ये क्या कहेंगे यहाँ पर, ये असंयुक्त है, डिसजॉइंट है, क्योंकि यहाँ पर एक भी अवयव सेम नहीं है एफ के और जी के, तो इसको हम डिसजॉइंट कहते हैं। अगर हम कहें कि सपोज एग्जाम्पल नंबर टू लें, F equal to one two three and G equal to three four five, तब हम कहेंगे कि F is F and G, F and G are not disjoint, sorry not disjoint, ये असंयुक्त नहीं है, क्योंकि यहाँ पर ये जो थ्री है ये दोनों में कॉमन आ रहा है, तो ये असंयुक्त नहीं है। अब हम इवन एंड ऑड परमुटेशन के बारे में पढ़ेंगे। इवन और ऑड परमुटेशन क्या होते हैं कि एक क्रमचय के पक्षांतरण का गुणनफल के रूप में जब हम उसको देखते हैं तो हम अगर उनकी संख्या सम है तो उसे हम इवन कहते हैं और अगर विषम है तो हम उसे विषम कहते हैं। तो इसी तरह इसके मैं एग्जाम्पल से आपको समझाती हूँ। जैसे कि सपोज हमको एक दिया हुआ है row equal to one two three four five six seven eight nine और इसका मैपिंग है two three four five one six seven nine eight. अब अगर हम इसको हमको निकालना है कि find, find row is even और ऑड। अब ये हमारा सम या ये विषम है, इसके निकालने के लिए पहले हम इसका साइक्लिक परमुटेशन निकालेंगे। तो साइक्लिक परमुटेशन निकालने के लिए आप देखिए यहाँ से वन का मैपिंग है टू, तो वन के बाद में टू, टू का मैपिंग हमारे पास में थ्री है तो थ्री, थ्री का फोर, फोर का फाइव और फाइव का वन। तो ये फाइव यहाँ वन पे ख़त्म हो गया, वापस से ये इस पर फाइव का वन। फिर हमने दूसरा देखा एट का नाइन और नाइन का एट, तो ये हो गया एट एंड नाइन। तो ये हमारे पास में साइक्लिक परमुटेशन आ गए। अब, अब इस साइक्लिक परमुटेशन को हम ट्रांसपोजिशन में चेंज करेंगे, यानी कि जिसकी लेंथ दो हो। तो यहाँ पर एक, एक पाँच आ जाएगा, एक दो आ जाएगा, सॉरी पीछे से लिखते हैं सारे, एक तीन, सॉरी सॉरी वैसे ये सब सही है लेकिन फिर भी हम पहले एक और पाँच लेंगे, फिर एक और चार लेंगे, फिर एक और तीन लेंगे, फिर एक और दो लेंगे, और ये आठ और नौ तो सिंगल ही है, तो ये हो गया। अब हम इनकी संख्याओं को गिनेंगे, तो ये संख्या हमारे पास कितनी है, पाँच। इसका मतलब क्या है, ये ऑड परमुटेशन।
तो इस तरह से ये हमारा एक ऑड परमुटेशन का एग्जाम्पल है। इसी तरह से अगर हम इवन परमुटेशन का एग्जाम्पल लें तो इवन परमुटेशन के लिए, अब इवन परमुटेशन के लिए एग्जाम्पल नंबर हमारे पास में है जो टू है वो है, सपोज़ हमने लिया one two three four five three two five four one, ये हमारे पास में एक परमुटेशन है एफ इक्वल टू। अब इस परमुटेशन का ये इवन है या ऑड है ये चेक करने के लिए हम इसका साइक्लिक परमुटेशन बनाएंगे, जो कि होता है वन, वन का मैपिंग थ्री, थ्री का मैपिंग फाइव और फाइव का मैपिंग वन, ये बंद हो गया। और टू का टू, फोर का फोर है, उनको हम लिखते नहीं हैं। इसको हम चेंज करेंगे वन फाइव वन टू, तो ये हमारे पास में कितने हो गए, दो इज इक्वल टू टू, तो ये हमारा क्या हो गया, इवन परमुटेशन। तो इस तरह से आपको इस चैप्टर के मैंने सारी definitions बता दी हैं। अब नेक्स्ट video में मैं आपको इसके कुछ सवाल हल कराऊंगी और उसके बाद जो थ्योरम्स बची हैं उनको हम सॉल्व करेंगे। Thank you.